हाई फ्रेंज मैं हूं मानव विल्कम तो मूवी शूवी के आल चालें एक मूवी ब्रमास्त्र जो की काफी चर्चा में रही है फॉर वेरियस रीजन्स कुछ दबाने के लिए लग गए लोग कुछ उठाने में लग गए लोग और कुछ लोगों ने बोला कि जी यार लेट्स इसले भी इंपोर्टेंट मुवी थी उस लिहाथ से पाट इसले भी इमपोर्टेंट हुए इसके में कोस्ति काफी ज्यादा हाई है तो क्या यह स्मेकिंग कॉस को भी रिकावर कर पाईगी ने कर पाईगी उस पर विडियो अलग से बना चुका हूं तो आपको टाइम नीर करूंगा अगर आपको रेफर करना तो आप चैनल पर जाके थोड़ा सा स्क्रॉल करोंगे आपको दिख जाएगा वो रिव्यू जिसके अंदर मैंने पूरा डेटेल आपको अनलेसिस दिये एकनोमिक्स का पराग मैंने पो कल बताया था डेट जिक्स के अंदर करीबें 11 क्रूर रूपे की कमाई हुई थी तो टोटल था वो 165 क्रूर रूपीज हो गया था फ्रूंग फिर से ड्रॉप आया है वो है करीबें 8.5 क्रूर रूपीज का तो आप यह कह सकते हैं कि मंदे से तरज़े तक अभी 50% ड्रॉप आ चुका है फ्रम 16 क्रूर तो 8.5 क्रूर रूपीज तो क्या ही कंसर्न है मैं बोलूँगा कंसर्न है भी और नहीं भी ऐसा ड्रॉप होता है कई बारी लेकिन फ्राइडे सार्डे संड़े में यह फिर से जंप लेगा तो अगर यह जंप प्लस इंटरनाशनल मार्केट से भी आड होंगे क्योंकि इंटरनाशनल मार्केट के अंदर भी यह काफी अच्छा कर रहे है तो लब लब बारा तेरा करोट रूपे के आसपास आज भी आड होंगे तो जिसका टोटल है इंडिया नेट क्या वो हो जाएगा 174 क्रूर रूपीज और जस्ट टचेंग 300 क्रूर रूपीज वर्डवाट क्लेक्शन हो जाएगी 295 क्रूज और मुस्ट 300 क्रूर रूपीज के आसपास यह पहुंच जाएगी विच इस गुड नंबर बट लॉंग वे तो अगें लेकिन इतना लॉंग वे भी नहीं है क्योंकि इसकी क्रूर रूपे का बिजनस हुआ है और तिल्गू मार्केट अलोन एस कॉंट्रिब्यूटेड अबाट 13 क्रूर रूपीज तो यह अच्छे डिरेक्शन के अंदर मोटा मोटा मुवी है जितनी उमीद थी उतना तो नहीं है बट मैं यह बोल सकता हूं कि मुझे ही उमीद थी कि आज की स्टेज के साबसे यह लगभा लगभा 400 के आसपास होनी चाहिए इसका लाइफ टम बिजनस 600 और रूपीज के आसपास होता तो एक क्लीन जिसे कहते हैं विदाउट एनी कॉंट्रवर्सी हिट होती थेटर लेवल के उपर भी हिट होती बट अब ही फिलाल के लिए इसको काफी सारे डाइनमिक्स के उपर काम करना पड़ा है ताकि यह एक अपनी कॉस्ट को रिकवर कर पाए चाहिए वो टेटी लेवल्स हो चाहिए वो म्यूजिक राइट्स हो चाहिए फिर और कुछ भी हो लेकिन फिर भी यह इतना कमाई तो कर गी है कि मेकर्स को एक हमत आगी है कि उन्होंने नेक्स्ट इसके पार्ट की भी अनाउंस्मेंट कर देए जो कि 2025 में आएगा डिसेंबर के अंदर जो कि कहला आएगा देवा और यह जो देव है की कहानी है और यह काफी इंट्रस्टिंग इसले होती जारी क्योंकि अभी सहीज की थियोरीज बन निश बढ़ी